Hello friends and welcome to healing destination for all. आज मैं आप सबसे बात करने आई हूँ अबाउट वास्तुशास्त्र। सो, वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ऐसे कौन से सात एलिमेंट, सात तत्व हैं जिन्हें अगर हम अपने घर में प्रॉपर स्थान पे रखते हैं सो उससे हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा सुख, शांति और समृद्धि आती है। सो फ्रेंड्स, सात अपने आप में ही एक बहुत ही खूबसूरत शब्द है। देखा जाए तो इंद्रधनुष में भी सात रंग होते हैं, सरगम में भी सात स्वर होते हैं और पति पत्नी का भी सात सात जन्मों तक होता है। इसी तरह वास्तुशास्त्र ने भी सात को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है। तो चलिए समझते हैं कि आखिर ये सात तत्व कौन से हैं। First element, this we call air and the space. जी हाँ फ्रेंड्स, हमारे घर में सूर्य का प्रकाश और space अच्छे से होना चाहिए। space मीन्स हमें अपने घर का सारा सामान, सारा फर्नीचर कुछ इस तरह से रखना चाहिए जिससे आने जाने पे वो हमें टकराए नहीं, हमें उनसे चोट ना लगे और हम आराम से कहीं भी इधर उधर घूम सकते हैं। और इसी के साथ सूर्य का प्रकाश बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे हैं जो अपने सुबह होने के बाद भी अपने खिड़की दरवाजे नहीं खोलते हैं और उनके हमेशा कर्टन्स लगे रहते हैं, जिससे सूर्य का प्रकाश उनके घर में प्रवेश नहीं कर पाता है। सो फ्रेंड्स, अकॉर्डिंग टू वास्तुशास्त्र ये सबसे रॉन्ग है, ये सबसे गलत है। हमेशा हमें कोशिश करनी चाहिए कि सुबह उठते होते ही सारे खिड़की दरवाजे खोले, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा सूर्य की रोशनी हमारे घर में आ पाए। सूर्य का प्रकाश अपने साथ लेकर आता है सकारात्मक ऊर्जा, जिससे हमारे जीवन पे हमेशा बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है और हमारे जो विचार है वो भी सकारात्मक होते चले जाते हैं। तत्व नंबर दो, पौधे। जी हाँ फ्रेंड्स, हमें कोशिश करनी चाहिए जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा हम नेचुरल प्लांट्स को लगाएं। नेचुरल प्लांट्स लाइक तुलसा जी, एलोवेरा, बेलपत्र और यहाँ तक कि कोई भी अच्छा फूलों का प्लांट भी लगा सकते हैं। कोशिश करिए कभी भी कांटेदार पौधे ना लगाएं और अगर आपको पौधे लगाने हैं तो उसको आप पूर्व दिशा मीन्स ईस्ट दिशा में लगा सकते हैं। ईस्ट दिशा हमेशा हमारी हेल्थ की दिशा होती है, सो वहाँ से आपका स्वास्थ्य हमेशा अच्छा बना रहेगा। और अगर आप दक्षिण दिशा मीन्स साउथ दिशा में लगा रहे हैं, वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा नेम एंड फेम मिलेगा। अगर आप बेलपत्र का पौधा लगा रहे हैं तो कोशिश करिए हमेशा जो उसकी डालें हैं, जो उसकी बेलें हैं, वो ऊपर की ओर बढ़े। क्यों? क्योंकि हमें हमेशा अपने जीवन में ऊपर की ओर बढ़ना होता है। हम चाहते हैं हमारे पास बहुत नाम हो, पैसा हो, शोहरत हो, तो हम क्या कर रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। तो जब हमें ऊपर जाना है तो बेलपत्र भी हमेशा ऊपर जाना चाहिए, ना कि नीचे। अगर आपके घर में किसी भी कारणवश बेलपत्र, मनी प्लांट जो है वो नीचे आ रहा है, तो उसका आपके जीवन पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा।
चलिए अब समझते हैं तीसरा एलिमेंट।
पानी का फुव्वारा मीन्स water फाउंटेन। देखिए, अगर घर के किसी भी नलके से पानी वेस्ट हो रहा है तो इसको बहुत बुरा माना जाता है, लेकिन अगर पानी में रोटेशन है तो वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग इसको बहुत अच्छा माना जाता है। इससे ना ही हमारे पास बरकत आती है, मीन्स हमारे पास बहुत सारा पैसा आता है, बल्कि घर में बहुत ज़्यादा खुशहाली भी आती है। हो सके तो हमेशा पानी का फुव्वारा घर की नॉर्थ डायरेक्शन में लगाएं। अगला एलिमेंट आता है दीवार घड़ी मीन्स वॉल क्लॉक। हो सके अपने घर की वॉल क्लॉक को अपने लिविंग एरिया में स्पेशली नॉर्थ, ईस्ट और आप वेस्ट डायरेक्शन में लगा सकते हैं। इन डायरेक्शन में दीवार घड़ी लगाने से घर में बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होता है और आपके सारे काम बिना किसी रुकावट के पूरे होते हैं। आपने बस एक ही बात का ध्यान रखना है कि दीवार घड़ी में जो अंक है मीन्स जो नंबर्स है वो दूर से ही अच्छे से विजिबल होने चाहिए, मीन्स दूर से ही बहुत अच्छे से दिखाई देने चाहिए। इसके बाद अगला एलिमेंट आता है हैप्पी इमेजेस। जितना ज़्यादा हो सके अपने family मेम्बर्स की हंसी वाली खुशी वाली इमेजेस अपने घरों में लगाए, स्पेशली साउथ वेस्ट डायरेक्शन, क्योंकि ये डायरेक्शन रिश्तों को मजबूत बनाता है। जितना ज़्यादा हो सके रोने धोने वाली इमेजेस या फिर जंगली जानवर जैसे शेर, चीता, भालू, इस टाइप की इमेजेस अपने घर में बिल्कुल ना लगाए और ना ही लड़ाई झगड़ों वाली पिक्चर जैसे कि महाभारत का सीन, क्योंकि इस तरह के पिक्चरें हमेशा नकारात्मक ऊर्जा का संचार करती है, जिससे हमारे घर में आपसी संबंधों में तनाव उत्पन्न होता है। नेक्स्ट एलिमेंट होता है कैंडल या फिर दिया। आप साउथ डायरेक्शन में हर रोज़ सुबह अपने घर में दिया या फिर कोई भी मोमबत्ती जला सकते हैं। इनमें fire एलिमेंट होता है और fire एलिमेंट हमारे घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा को जला देती है और इससे हमारा स्ट्रेस भी दूर होता है। Last but not the least, open space. Yes friends, हमारे घर में ओपन space ज़रूर होना चाहिए और स्पेशली नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में। आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में आप कभी भी बहुत सारा हैवी फर्नीचर या फिर कोई भी हैवी सामान वहाँ पे कुछ ना रखें, वहाँ पे हमेशा वो स्थान खाली होना चाहिए। जितना ज़्यादा आपके घर का ये कॉर्नर खाली होगा उतना ही ज़्यादा आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आएगी, उतना ही ज़्यादा आपके जीवन में गुड लक आएगा। So I hope you like my video friends. Please आपके जो भी विचार है उसको नीचे लिखे कमेंट सेशन में ज़रूर लिखिएगा, मुझे पढ़कर बहुत ज़्यादा खुशी होगी। Thank you.